So what is up, what is up guys, welcome to the channel. आज क्या होने वाला है उसकी बात कर लेते हैं क्विकली। सो, आज यहाँ पे जो टैक्स रिलेटेड प्रपोजल था, thirty percent T D S, one percent, वो सब चीज़ें जो है यहाँ पे लॉ बन सकता है, बन सकता है। होपिंग कि यहाँ पे कुछ डिस्कशन हो, कुछ चेंजेस प्रपोज किए जाएं, पर जस्ट इन केस जो भी अगर ऐसा का ऐसा पुश हो जाता है तो ये इंडियन क्रिप्टो सिनेरियो के लिए बहुत ही एक बुरी न्यूज़ है। इससे क्या मार्केट अफेक्ट होगी? पूरी मार्केट मोस्टली नहीं, Indian exchanges, I N R pair basically, वहाँ पे थोड़ा चांस है अफेक्ट होने का मार्केट। ये हो गई एक बात। दूसरी बात, इसके बाद क्या हो सकता है? इसके बाद गाइस बहुत सारे लोग जो मुझे पूछ रहे हैं, so long term investing is still open, क्योंकि आप जब बेचते हो, जब आप सेल कर रहे हो आपका खरीदा हुआ क्रिप्टो, तो वहाँ पे टैक्सेबल एक इवेंट क्रिएट होता है। तो अगर आप एस आई पी कर रहे हो लॉन्ग टर्म के लिए, अगर आप बाय एंड होल्ड कर रहे हो लॉन्ग टर्म के लिए, आपके लिए ज़्यादा चीज़ें जो हैं चेंज यहाँ पे नहीं हुई हैं, क्योंकि आपको टी डी एस और वो सारी चीज़ें नहीं हैं। फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स है, that is going to be the situation. हम लोग अभी सब जो है पिटिशन और ये सब चीज़ों से ट्राई तो कर ही रहे हैं, but it might take some time. But अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डर हो तो आपको वैसे भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। तीसरा, बहुत सारे लोग मुझे यहाँ पे पूछ रहे थे कि यार ब्लॉकचेन डेवलपर्स का क्या होगा, क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। तो उसमें पहली बात तो मैं ऐसा बोलना चाहूँगा, ये चैनल पे मैंने time to time last year से वीडियोस बनाए हैं। बाय चांस क्रिप्टो बैन हुआ तो क्या करना चाहिए, क्रिप्टो नहीं बैन हुआ तो भी आपको क्या करना चाहिए, सिर्फ ट्रेडिंग सिर्फ इन्वेस्टिंग पे ना रिलाई करते हुए क्रिप्टो के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कैसे बनाया जाए। अनफॉर्चुनेटली वो जो करियर रिलेटेड वीडियोज़ हैं, जो थोड़ा पढ़ाई करके थोड़ा सीख कर, rather than making one lakh two lakh, जो साठ लाख सत्तर लाख का और पूरी लाइफ के करियर अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं, उनको व्यूज़ बहुत कम आते हैं, उनको दे डोंट परफॉर्म वेल, उससे चैनल पूरा का पूरा नेगेटिव में अफेक्ट होता है जब भी वो वीडियो डलता है। इसलिए मैंने बहुत कम डाले हैं, बट डाले हैं, बाकी लोग नहीं डालते हैं because of that reason also. So ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर वो ऑप्शन हमेशा ओपन रहती है गाइस क्रिप्टो में करियर। अभी यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल सकता है अगर ऐसा होता है कि जो इंडियन प्रोजेक्ट्स है वो इंडिया के बाहर जा रहे हैं, बिकॉज वहाँ पे जो चीज़ें थोड़ी फेवरेबल हो जाती हैं। सो ये हमें ज़रूर देखने को मिलेगा। बट बीइंग इन इंडिया, चाहे कम्युनिटी एम्बेसडर हो, चाहे मार्केटिंग मैनेजर हो, चाहे ब्लॉकचेन डेवलपर हो, जिसको लेके बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आया, मैं एक मिनट में उस पर आता हूँ, उनके लिए करियर साइड से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। क्यों नहीं फ़र्क पड़ेगा उन लोगों को ज़्यादा, वो भी बात करते हैं। और before I move to that important point, इस चैनल पे मैं अभी वो वाले वीडियोस ज़्यादा डालने वाला हूँ। तो अगर व्यूज़ कम आते हैं, पाँच व्यूज़ आते हैं, आई डोंट केयर, पाँच views is more than zero which is fine. तो वो वीडियोस थोड़े ज़्यादा आएंगे। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग तो हमेशा से आए हैं, फंडामेंटल रिव्यूज़ ज़रूर आएंगे, वन हंड्रेड परसेंट फंडामेंटल एनालिसिस आएगा, न्यूज़ रिलेटेड कंटेंट आएगा।
ज़्यादा करियर रिलेटेड कंटेंट मैं अब यहाँ पे डालना स्टार्ट करूँगा। Career, managing finances, managing money, वो वाला एंगल हम थोड़ा यहाँ पे एक्सप्लोर करना स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए मैंने फाइनेंशियल फंडा क्रिएट किया था, वो चैनल चलता रहेगा, बट यहाँ पे भी थोड़े बहुत वो वाले वीडियोज़ मैं डालना स्टार्ट करूँगा। अब आते हैं Blockchain डेवलपर्स को लेके। बहुत सारे लोगों को क्वेश्चन आया कि यार मैं Blockchain डेवलपर बनने की तैयारी कर रहा था, मेरे ऊपर क्या इफेक्ट होगा इसका। सो देखो, जब आप काम करते हो, मैं पिछले छः साल से फ्रीलांस काम कर रहा हूँ, मैं इंटरनेशनली क्लाइंट्स के साथ काम करता आया हूँ और लोकल भी यहाँ पे बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ भी काम किया है, इंडिया में छोटे ब्रांड्स के साथ भी काम किया है। तो पेमेंट तीन तरीके से आती है, आईएनआर में आती है, यूएस डॉलर में आती है या क्रिप्टो में आती है। पहली बात कर लेते हैं अपन क्रिप्टो की। क्रिप्टो में पेमेंट आई तो आपका वो बिजनेस इनकम कहलाएगा, but because it is crypto वो थोड़ी सी क्लैरिटी आपको सीए दे पाएंगे कि वो आपकी स्लैब के हिसाब से टैक्सेबल होगा या डायरेक्टली फ्लैट थर्टी परसेंट होगा, क्योंकि वो आपको क्रिप्टो में आ रहा है एंड क्रिप्टो का sale is a taxable event. तो हो सकता है वहां पे मान लो आपको एक लाख रुपए आया क्रिप्टो से, फ्लैट थर्टी परसेंट, सत्तर हज़ार आपका इनकम हो गया as in a career, blockchain career की बात कर रहा हूँ, बट वो एग्जैक्ट आपको सीए बता पाएंगे। ये हो गई एक बात। दूसरी बात है यूएस डॉलर और आईएनआर में पेमेंट आना। आईएनआर में पेमेंट आता है, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ता, आपका जो इनकम स्लैब है उस हिसाब से आपको टैक्स देना है। यूएस डॉलर में पेमेंट आता है, कुछ फर्क नहीं पड़ता, इनकम का जो स्लैब है उस हिसाब से देना है, डिपेंडिंग ऑन आपका साल का इनकम कितना है, ये बिजनेस इनकम साल का कितना है, उस हिसाब से जीएसटी लगेगा नहीं लगेगा, कलेक्ट करना नहीं करना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखनी पड़ेंगी। तो ये तीन तरीके हैं यहाँ पे जिसके थ्रू बिजनेस में या रादर आप जब करियर वाली साइड से बिल्ड कर रहे हो तो आपको इनकम आएगा। तो आप नोटिस करोगे लॉन्ग टर्म होल्डर्स करियर जो बिल्ड कर रहे हैं क्रिप्टो में, चाहे वो एम्बेसडर्स हैं, एम्बेसडर्स को लेके भी मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि भाई आ, एक क्रिप्टो में एक प्रोजेक्ट का इंडियन एम्बेसडर कैसे बना जाए, कम्युनिटी मैनेजर कैसे बना जाए। तो वो सारे लोगों को आप नोटिस करोगे यहाँ पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट यहाँ पे नहीं हो रहा है, बिकॉज वो लोग ट्रेडिंग साइड पे ज़्यादा नहीं है। तो trading as an income source is great, but उसके अलावा और भी ऑप्शंस अभी एक्सप्लोर करने पड़ेंगे। Play to earn gaming is also interesting I think, क्योंकि वहाँ प्ले टू अर्न में डायरेक्टली देखा जाए तो टीडीएस नहीं है। प्ले टू अर्न में आपका जो फाइनल अर्निंग है उस पर थर्टी परसेंट है, तो that is also very good option क्योंकि आपका टीडीएस नहीं लग रहा है। तो प्ले टू अर्न भी हम यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। There is a video coming in next two to three days, वो भी आप देख लोगे, वो भी एक प्ले टू अर्न गेम के बारे में है। तो ये वाले थोड़े एंगल अभी हम एक्सप्लोर करना स्टार्ट करेंगे, जो हमें एक वर्स्ट केस सिनेरियो है कि ऐसा कि ऐसा पास हो जाए और उस लीगल दायरे में रह के हम क्या यहाँ पे कर सकते हैं। It is very important. मैं क्या सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ सब लोगों को, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कुकॉइन कर लें क्या, मेटामास्क कर लें क्या, नॉन केवाईसी एक्सचेंज कर लें क्या।
वो एक टेम्परेरी तरीका हो सकता है आपकी अर्निंग छुपाने का, बट उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसमें आप छुपाओगे पाँच हज़ार रुपये टैक्स, दस हज़ार रुपये टैक्स, वो छुपाने का पॉजिटिव इज आप पाँच दस हज़ार रुपये बचाते हो। Negative is what? Literally legal action, jail, right, income tax का notice up to three hundred percent tax evasion का आप रूल देखो तो अप टू थ्री हंड्रेड परसेंट भी आपसे वो मांग सकते हो। अगर आपका दस हज़ार का टैक्स था, वो बोलेंगे नहीं तीस हज़ार आप फाइन भर के देना है। तो ऐसी बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें हैं उस तरह की चीज़ करने को। मेरा कहना ऐसा होगा, जो है वो है, उसको लीगल दायरे में रह के करो, बाकी आपके हाथ में है, आप जो करना चाहते हो ऑफकोर्स मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, but I can't force you, तो वो आपके ऊपर है, आप मेटामास्क में रखो या जहाँ मर्जी रखो। मेरा, मेरे दिमाग में ऐसा है कि गवर्नमेंट कहीं ना कहीं इसको ट्रैक ज़रूर करेगी, तो ये मतलब ज़्यादा देर रहने वाला एक, एक प्लान नहीं है। This is not a long term plan. ये एक महीना हम थोड़ी सी कुछ मतलब कर लेते हैं, ऊपर नीचे कर लेते हैं, वैसा प्लान है ये, एक दो महीना, छः महीना, पाँच महीना, साल, राइट। तो बहुत ही शॉर्ट टर्म प्लान है ये। अपन बात करें लॉन्ग टर्म करियर बनाने की, लॉन्ग टर्म पैसा बनाने की, right. So that's what I am coming from, ना कि नुस्खे, शॉर्ट टर्म ट्रिक्स। तो वो सब चीज़ें आपको चैनल पे ज़्यादा देखने को मिलेंगी। तो ये थोड़ा सा क्विकली मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। अभी हमें ये देखना है कि आज क्या होता है, वो अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर कर ही दूंगा, टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम अपना ज्वाइन कर सकते हो, और Twitter पे भी मैं शेयर कर दूंगा आप लोगों के साथ जो भी वो अपडेट आता है। तो let's see how things pan out, आज यहाँ पे लॉ कैसा पास होता है, तो इन चीज़ों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है गाइस। बाकी आप लोगों को अपडेट वीडियोस तो चैनल पे मिलते रहेंगे। This is Shivam signing off, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय।